Hello champions, welcome to Fantasy CricBall. आज हम बात करने वाले हैं विमेंस एशिया कप में होने वाले दूसरे मुकाबले की। ये मुकाबला एक अक्टूबर को एक बजे दोपहर में इंडिया और श्रीलंका विमेंस के बीच में खेला जाने वाला है। बहुत ही तगड़ा मुकाबला होने वाला है क्योंकि दोनों ही टीमें काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं और आपको पता है कि विमेंस मैच में हम कितने पैसे छापते हैं। अभी तक जितने भी विमेंस मैच हुए उसमें हमारी टीम किस तरह परफॉर्म की थी, आप सारी डिटेल्स Telegram पर जाके चेक कर सकते हो। चाहे बात करो हंड्रेड विमेंस की या फिर कॉमनवेल्थ गेम की या अभी रिसेंट में जो इंडिया इंग्लैंड की सीरीज़ हुई थी उसमें भी हर मैच में हमने कितने पैसे बनाए थे। और जिस मैच में मैंने बोला था कि हरमनप्रीत परफॉर्म करके देंगी, उस मैच में खिलाड़ी ने सेंचुरी लगाई थी। और वैसे ही जिस मैच में मैंने बोला कि इनको ड्रॉप करो, वैसा ही सेम हुआ था। और इस मैच में भी आपको कौन दिलाने वाला है ज़्यादा पॉइंट, कैसी होने वाली है पिच, किसको फेवर करने वाली है, एग्जैक्ट प्लेइंग इलेवन की स्टैट्स, जीएल में किस तरह का कॉम्बिनेशन लगा सकते हो आप, स्मॉल लीग में कैसा रिस्क हम लेने वाले हैं, क्योंकि ज़्यादातर हम सेफ जाते हैं स्मॉल लीग में, लेकिन इस बार हम सेफ नहीं जाने वाले हैं। और इसके अलावा मैं वगैरह वगैरह सारी डिटेल्स आपको इस मैच की सब कुछ बताने वाली हूँ कि बॉलिंग ऑर्डर क्या रहने वाली है और कौन ज़्यादा विकेट निकाल के आपको देने वाला है। तो चलिए सबसे पहले बात करेंगे मैच के वेन्यू की। ये मुकाबला Sylhet outer cricket stadium Sylhet में होने वाला है। अगर मैं इस पिच की बात करूँ तो ये एक बैलेंस पिच है। देखो बैटिंग के लिए मैं मानती हूँ कि ये एक एवरेज पिच है। बॉलिंग में अगर मैं बात करूँ तो एशिया के पिच ज़्यादातर स्पिनर बॉलिंग को फेवर करते हैं, तो स्पिनर्स इस पिच पे आपको ज़्यादा विकेट निकाल के देने वाले हैं। तो आप समझ सकते हो कि आपको किसको अपनी टीम में सेलेक्ट करना है। और लास्ट मैच की हीरो रही दीप्ति शर्मा को तो हम मतलब भूल ही नहीं सकते हैं कि उनको कौन अपनी टीम में <laughs> नहीं लेने वाला है। बाकी तारीफ आगे की जाएगी। चलिए अब बात कर लेते हैं पिच स्टैट्स की। इस पिच पे टोटल 24 मैच खेले जा चुके हैं, जिसमें से फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने 17 मैच जीते हैं और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने 7 मैच जीते हैं। तो आप देखो यहाँ पर फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ज़्यादातर मैचेस जीत रही है। Average score in first inning 131 है। इस पिच का हाईएस्ट स्कोर जो कि ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स ने बनाया था 191 पे 4 है। वहीं बात करें लोएस्ट स्कोर की तो बांग्लादेश वुमेन्स की तरफ से बनाया गया था 79 पे 10 विकेट है। स्कोरिंग पैटर्न की तरफ नजर डालते हैं। डेढ़ सौ से नीचे का स्कोर सत्तर बार बन चुका है, डेढ़ सौ से एक सौ उनहत्तर का स्कोर चार बार बन चुका है, एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी की बात करें तो दो बार बन चुका है, वन नाइन्टी प्लस का स्कोर भी एक बार बन चुका है। लेकिन आप देखो ज़्यादातर स्कोर डेढ़ सौ के नीचे वाले बनते हैं और वैसे भी विमेंस मैच में ज़्यादा स्कोर देखो नहीं बनने वाला है। ये मुकाबला भी एक सौ तीस से एक सौ चालीस के बीच का मुकाबला रहने वाला है। लास्ट टेन मैच की बॉलिंग अटैक की बात करें तो यहाँ पर पेसर स्पिनर दोनों को विकेट मिलती है, लेकिन आपके इनिशियल ओवर में पेसर्स कुछ अहम भूमिका निभाएंगे और आपको ज़्यादा विकेट निकाल के देने वाले हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं इंडिया वुमेन्स के स्क्वाड की। इंडिया की तरफ से ओपनिंग करते हुए नजर आएंगी शेफाली वर्मा, उनका साथ देते हुए दिखेंगे स्मृति मांधना। अगर मैं बात करूँ अभी रिसेंट फॉर्म हमने देखी थी, इस शेफाली वर्मा बिल्कुल भी आउट ऑफ फॉर्म नजर आ रही थी, एक भी मैच में परफॉर्म नहीं किया था। वहीं Smriti Mandhana back to back her match में परफॉर्म करके देती हैं, टीम को जीत हासिल कराने में बहुत बड़ा योगदान रहता है। स्मृति मंधाना इस मैच में भी अच्छा परफॉर्म करके देने वाली हैं।
उसके बाद नज़र आएंगी तानिया भाटिया, इनकी जगह पे मुझे लग रहा है कि ऋचा घोष को भी खिलाया जा सकता है फर्स्ट डाउन बैटिंग करने के लिए। उसके बाद बैक टू बैक देखने को मिलेंगी टीम की कप्तान और हम सब की चहेती हरमनप्रीत कौर, जो कि अभी गजब की फॉर्म में चल रही हैं। इनका अब ये गोल्डन पीरियड चल रहा है और आप हरमन को अपनी किसी भी टीम से ड्रॉप नहीं कर सकते हो। फिर नज़र आएंगी डी हेमलता, जिनको हमने रिसेंट मैचेस में देखा है काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हुए गेंद और बैट दोनों से। हो सकता है इस मैच में इनकी जगह पे जेमिया को भी ट्राई किया जा सकता है। उसके बाद नज़र आएंगी टीम की हीरो दीप्ति शर्मा। फिर बैक टू बैक देखने को मिलेंगी पूजा वस्त्राकर, स्नेह राणा, राजेश्वरी गायकवाड़, रेणुका ठाकुर और मेघना सिंह। अगर मैं इनकी बॉलिंग ऑर्डर की बात करूँ तो, तो देखो पावर प्ले में आपको एक आका दो ओवर देखने को मिलेंगे रेणुका ठाकुर के और दीप्ति शर्मा के। ये दोनों खिलाड़ी अपने दो दो ओवर आपको पावर प्ले में और डेथ में कराने वाली हैं। इसके अलावा मैं बात करूँ तो आपको मेघना सिंह के भी एक आका ओवर देखने को मिल सकते हैं। और अगर यहाँ पर देखो ओवर किसके कटने वाले हैं, पूजा वस्त्राकर के ओवर कटने वाले हैं। तो पूजा वस्त्राकर अपने पांच चारों ओवर नहीं डालने वाली हैं, एक से दो ओवर मुझे लग रहा है पूजा वस्त्राकर को दो ओवर दिए जाएंगे, जिसमें से आपके मिडिल ओवर और डेथ ओवर में इनके ओवर आने वाले हैं। वहीं बात करूँ राजेश्वरी गायकवाड़ की, तो इनकी बॉलिंग मुझे लग रही है मिडिल ओवर में इनका पूरी बॉलिंग कंप्लीट करा दी जाएगी। और मेघना सिंह की बात करूँ तो ये आपको मिडिल ऑर्डर में और डेथ ऑर्डर में बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। तो यही बॉलिंग ऑर्डर रहने वाली है। अब बात करेंगे इन सारे खिलाड़ियों के लास्ट पांच मुकाबले के स्टैट्स की, जिसमें सबसे पहले बात करेंगे स्मृति मंधाना 79 9 91 40 50। आप देखो पाँच में से एक मैच छोड़ दो तो आप हर मैच में अच्छा स्कोर कर रही हैं, जिसमें से तीन अर्धशतक लगाए हैं। शेफाली वर्मा की बात करेंगे 14 21 1 8 0। अभी तक देखो आप लास्ट पाँच में से एक भी मैच में परफॉर्म नहीं किए हैं। इस मैच में मुझे लग रहा है शेफाली वर्मा अच्छा परफॉर्म कर सकती है। तानिया भाटिया 36 6 रन, बाकी के तीन मैचेस में चांस नहीं मिले। और अगर ऋचा घोष को चांस मिलता है तो ऋचा घोष इस मैच में अच्छा परफॉर्म करके देने वाली है। आप ऋचा घोष को अपनी टीम में जरूर ट्राई करिएगा। हरमनप्रीत कौर की बात करेंगे 29 रन, 5 रन, 74 रन, 143 रन, 4 रन, एक शतक, एक अर्धशतक। उसके अलावा भी एवरेज स्कोर काफ़ी अच्छा है, राइट हैंडेड बैट्समैन है। और देखो हरमन यहाँ पर बॉलिंग नहीं कराने वाली, ऑफ स्पिनर बॉलर है। हो सकता है काका ओवर मिडिल ओवर के डाल सकती हैं अगर मैच फंसता है तो। पूजा वस्त्राकर की बात करेंगे 0 wicket, 1 wicket, 0 wicket, 0 wicket. Last match में 22 रन, 0 विकेट। विकेटें नहीं मिल रही है पूजा वस्त्राकर को, लेकिन इस मैच में आप अपनी जीएल की टीम में पूजा वस्त्राकर को कैप्टन के लिए ट्राई कर सकते हो। मुझे लग रहा है इस मैच में पूजा अच्छा करने वाली है। दीप्ति शर्मा की बात करेंगे 1 wicket, 24 run, 2 wicket, 15 run, 1 wicket. Last match में 68 रन, 1 विकेट निकाले थे, काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया था। डी हेमलता की बात करेंगे 10 run, 9 run, 0 run, 2 wicket, 2 run. D Hemlata के जगह हो सकता है जेमिया रॉड्रिग्स को इस बार मौका मिल सकता है। मेघना सिंह की बात करें तो 1 विकेट, 1 विकेट, 2 मैच में विकेट नहीं मिली, लास्ट मैच में 1 विकेट नहीं मिली थी। Sneh Rana wicket taker bowler है, ये खिलाड़ी आपको हर मैच में विकेट निकाल के देती है, काफ़ी अच्छी स्पिन बॉलिंग कराती है। और इस मैच में मुझे लग रहा है स्नेह राणा अच्छा पॉइंट दिलाने वाली है। आप इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन के लिए भी चूज़ कर सकते हो। अगर इंडिया फर्स्ट बॉलिंग करने आती है तो आप इनको आराम से वाइस कैप्टन के लिए चूज़ कर सकते हो। वैसे तो रेणुका ठाकुर भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन होने वाली है। स्नेह राणा की परफॉर्मेंस देखो, 2 wicket, 1 wicket, 3 wicket, 1 wicket, 1 wicket. Rajeshwari Gayakwad तीन विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट। रेणुका ठाकुर की बात करेंगे, जीरो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट। लास्ट दो मैच में आप देखो चार चार विकेट चटकाए हैं, मतलब लास्ट दो मैच में टोटल आठ विकेटें लिए रेणुका ठाकुर ने। तो इनको आप अपने किसी भी टीम से ड्रॉप नहीं कर सकते हो, बल्कि मैं कह रही हूँ अगर इंडिया टॉस जीत के बॉलिंग चूज़ करती है तो आप रेणुका ठाकुर को कैप्टन के लिए चूज़ कर सकते हो। अब चलिए बात कर लेते हैं श्रीलंका की क्या होगी प्लेइंग इलेवन, जिसमें ओपनिंग करते हुए नजर आएंगी चमरी अटापट्टू, उनका साथ देते हुए दिखेंगी एच परेरा। दोनों ही खिलाड़ी काफ़ी अच्छी हैं, जिसमें से अटापट्टू की बात करें तो ये काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं, अपनी टीम की बहुत पुरानी खिलाड़ी हैं। इस मैच में एक्सपीरियंस काम आने वाला है। उसके बाद फर्स्ट डाउन बैटिंग करने आएंगे हर्षिता मदावी, उसके बाद बैक टू बैक देखने को मिलेंगी कविशा दिलहारी, मलासा सयानी, नीलाक्षी डिसिल्वा, ए संजीवनी, रश्मि डिसिल्वा। रश्मि डिसिल्वा के जगह एक जो प्लेयर उनका बहुत अजीब सा नाम है मेहता तंडा, उनको भी खिलाया जा सकता है इस मैच में। उसके बाद नजर आएंगी सुगंधिका कुमारी, इनोका रानावीरा और सुधी राणा सिंघे। तो यही प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। अगर मैं इनकी बॉलिंग की बात करूं तो आपको देखो पावर प्ले में बॉलिंग करते हुए दिखेंगी एस कुमारी, और इसके साथ साथ आपको बॉलिंग करते हुए दिख सकती हैं यहाँ पर ओसादी राणा सिंघे का भी आपको पावर प्ले में ओवर देखने को दो से तीन ओवर राणा सिंघे अपना पावर प्ले में डालने वाली हैं। आपको राणा वीरा का ओवर देखो मिडिल और डेथ ओवर में राणा वीरा अपना ओवर कंप्लीट कराएंगी। और इसके अलावा मैं बात करूं आपका देखो मिडिल पावर प्ले में, इसके साथ साथ मुझे लग रहा है कि आपके ओवर देखने को मिलेंगे इसमें रश्मि डिसिल्वा या इनके जगह मेहता तांदा खेलती हैं तो उनका ओवर देखने को मिलेगा। और अगर अटापट्टू की बात करें तो ये आपको मिडिल और डेथ ओवर में बॉलिंग करते हुए दिख सकती हैं। तो यही इनकी बॉलिंग ऑर्डर रहने वाली है और यही प्लेइंग इलेवन रहेगी, जिसमें से आपको पता है राणा वीरा राणा सिंह दोनों ही कितनी गजब की खिलाड़ी हैं, बैट बॉल दोनों से पॉइंट दिलाती हैं, तो इनको अपनी सारी टीम में जगह दीजिए। इसके अलावा मैं आपको डिटेल्स में बताऊँगी कि आप और कौन कौन से प्लेयर्स के साथ अपनी टीम में रिस्क ले सकते हो। अब बात करेंगे इन सारे खिलाड़ियों के लास्ट पांच मुकाबले के स्टैट्स की। सबसे पहले अट्टापट्टू की बात कर लेते हैं, इक्कीस दो आठ दो उन्नीस। आप देखो लास्ट पाँच में से एक भी बड़े पारी नहीं आई है। हसनी परेरा zero thirty nine seventeen eight zero. Hasitha Madavi की बात करेंगे अट्ठाईस रन जीरो रन बाईस रन पाँच रन एक रन। कविशा दिलहारी पाँच रन बारह रन एक विकेट दस रन चार रन एक विकेट चार रन। दिलहारी भी बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है, देखते हैं इस मैच में क्या होने वाला है। लेकिन इंडियन वीमेन जिस तरह की स्ट्रॉन्ग टीम है ना भाई, इस मैच में इंडिया वीमेंस को हराना बहुत मुश्किल है, क्योंकि इंग्लैंड जैसी टीम को इंडिया वीमेंस हरा के यहाँ आ रही है। और ये एशिया कप मुझे लग रहा है कि इंडियन वीमेंस अपने नाम करने वाली है। फाइनल में तो खेलेगी और जहाँ तक उम्मीद है अपने नाम भी करेगी। एशिया कप में मुझे इंडियन वीमेंस के आगे कोई भी टीम नहीं लगती है जो टिकने वाली है। मलसा सयानी की बात करेंगे, ग्यारह रन एक रन, लास्ट दो मैच में मौका नहीं मिला, लास्ट मैच में नौ रन बनाए थे। नीलाक्षी डी सिल्वा thirty two forty eight twenty five thirty six zero. आप लास्ट मैच छोड़ो तो नीलाक्षी डी सिल्वा एक लौती ऐसी खिलाड़ी हैं जो देखो हर मैच में परफॉर्म कर रही हैं। ए संजीवनी की बात कर लेते हैं, टीम की wicket keeper right handed batsman है, पच्चीस एक दो दो तीन। लास्ट चार मैच में देखो तो दस रन भी नहीं बने, ये सोचने वाली बात है। रश्मि डी सिल्वा की बात करेंगे, लास्ट मैच दो मैच में आप देखो सात रन अट्ठारह रन दो विकेट। इनकी जगह पे मुझे लग रहा है मैथा तांडा भी खेलने को दिख सकती हैं। सुगंधिका कुमारी की बात कर लेते हैं, एक विकेट एक विकेट, तीन लास्ट तीन मैच में एक भी विकेट नहीं मिली है। इनोका रानावीरा की बात कर लेते हैं, जीरो विकेट दो विकेट तीन विकेट तीन विकेट, लास्ट मैच में जीरो विकेट। लेकिन आप इनोका रानावीरा के साथ जा सकते हो क्योंकि ये बैट से भी आपको पॉइंट दिला सकती हैं। और सदी राना सिंह की बात करेंगे, दस रन एक रन एक विकेट, तेरह रन दो विकेट, अट्ठारह रन दो विकेट, लास्ट मैच में पाँच रन मिले थे, विकेट नहीं मिली थी। लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है और ज़्यादातर मैच में स्कोर करती हैं, ऊपर से विकेट जाएंगे तो ये आपको स्कोर करके दे सकती हैं। फास्ट बॉलिंग कराती हैं तो इनको विकेट भी मिलने के चांस थोड़े ज़्यादा हो जाते हैं। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों के हेड टू हेड मुकाबले की। दोनों टीमों ने अभी तक बीस बार एक दूसरे का आमना सामना किया, जिसमें से इंडिया को एक तरफा सोलह बार जीत हासिल हुई है। वहीं बात करें श्रीलंका वीमेंस की तो चार बार जीत हासिल हुई है। चलिए अब बात करेंगे मैच प्रेडिक्शन की कि इस मैच में बाजी कौन मारने वाला है। तो मुझे लग रहा है इस मैच में इंडिया वीमेंस जिस तरह की फॉर्म चल रही है, इंडिया वुमेन्स इस मैच को अपने नाम करने वाली है। बाकी आपको क्या लगता है आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। दोनों टीमों की रिसेंट फॉर्म की बात करें तो इंडिया अपने आखिरी पाँच में से दो मुकाबले जीती, आखिरी मुकाबला हार के आ रही है। वहीं श्रीलंका वुमेन्स अपने आखिरी पाँच में से केवल एक मुकाबला जीते, लगातार तीन मुकाबले हार के आ रहे हैं। चलिए अब चलते हैं अपने सबसे मेन पॉइंट की तरफ जो है हमारी फैंटेसी टीम, क्योंकि सारा प्रेडिक्शन रह जाएगा एक तरफ और हमारी फैंटेसी टीम जो आपको दिलाएगी इस मैच में सबसे ज़्यादा पॉइंट, उसी से देखो हमें सब चीज़ सारा चीज़ इसी पर डिपेंड करता है। विकेट कीपर में ऋचा घोष या तान्या भाटिया में से किसी एक को रहने वाली हैं। बैटर्स में स्मृति मंधाना, हरमनप्रीत कौर और सी अटापट्टू। ऑलराउंडर में बात करें तो दीप्ति शर्मा, के दिलहारी और रश्मि डिसिल्वा। रश्मि डिसिल्वा के जगह अगर मिथा टांडा खेलती हैं तो आप उनको भी ले सकते हो। बॉलर की बात करें तो राजेश्वरी गायकवाड़, रेणुका ठाकुर, उस्ती राणा सिंघी और इनोका राणा वीरा। मुझे लग रहा है रश्मि डिसिल्वा की जगह स्नेह राणा भी एक अच्छा ऑप्शन हो सकती हैं। तो देखो ये टीम बहुत गजब की मैंने बनाई है, मैंने कॉम्बिनेशन बहुत सही लगाया है, पेसर और स्पिनर का एक कॉम्बिनेशन बना के मैं इसमें चली हूँ। इसके अलावा तीन ऑलराउंडर के साथ मैं जा रही हूँ। कैप्टन के लिए स्मृति मांधना बहुत सेफ ऑप्शन होने वाली है। वाइस कैप्टन के लिए अतापट्टू या मुझे लग रहा है आप दीप्ति शर्मा या फिर अगर इंडिया फर्स्ट बॉलिंग करने आती है तो रेणुका ठाकुर के साथ भी आप जा सकते हो। और ये टीम बहुत गजब की है, आगे भी आपको परफॉर्म करके इस मैच में हंड्रेड परसेंट देने वाली है। इस टीम को आप सेम कॉपी पेस्ट करके किसी भी प्लेटफॉर्म पर टीम बना लो, लिख के दे रही हूँ सत्तर से अस्सी परसेंट मैच आप जीतने वाले हो। चलिए अब जीएल के कॉम्बिनेशन की बात करते हैं कि आप जीएल में किस तरह का कॉम्बिनेशन लगा सकते हो। तो कैप्टन के लिए स्मृति मंधाना, हरमनप्रीत कौर, वाइस कैप्टन के लिए सी अटापट्टू और दीप्ति शर्मा। तो आप देखो ये मैंने चार की प्लेयर निकाले हैं इस मैच के और यही चारों में से कोई एक खिलाड़ी आपको इस मैच में दिलाएगा सबसे ज़्यादा पॉइंट। मेरी बात याद रखिएगा और बाद में आप आके चेक करिएगा, अगर नहीं लगाओगे आप कि मैंने बोला था पर आपने नहीं किया तो उसमें मेरी कोई गलती नहीं है। बाकी आपको पता है कि ये भी मेरी फाइनल टीम नहीं है क्योंकि मेरी फाइनल टीम आएगी टॉस के बाद मेरे Telegram चैनल पे। तो अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया तो जल्दी से जाइए ज्वाइन कर लीजिए मेरा Telegram channel Fantasy CricBall, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको इस मैचेस के अलावा बहुत सारे मैच की टीम आपको मिलने वाली, जो मैच वीडियो में कवर नहीं होते वो सारे मैच भी Telegram चैनल पे कवर हो जाते हैं। तो जल्दी से जाइए ज्वाइन करिए। इसके अलावा अगर आप किसी मैच की टीम चाहते हो तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो कि आप कौन से मैच की टीम चाहते हो कि मैं आपको प्रोवाइड करूँ।
तो आज के लिए बस इतना ही, मैं जल्द मिलूंगी नेक्स्ट मैच की पूरी प्रेडिक्शन के साथ। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर अभी तक नहीं किया तो। आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हो।